दोस्तों मीथ सीरियल काने वाला एपिसोड आप लोगों के लिए घना ही दिल्चस देखने को मिलने वाला है दोस्तों जब आप लोग देख पाएंगे किस तरीका से मीथ हुड़ा की प्रॉपर्टी इस समय निलाम की जा रही है लेकिन दोस्तों मीथ हुड़ा की प्रॉपर् करन हो चुका है कि हां यह लोग पूरी तरीका से फैकनेस कर रहे हैं क्योंकि लाजबंती जो अपने उपर आरोप लगवाया था उसने कि आरोप लगाया था उसने यह सोधा के उपर कि मुझे मारने की कोशिस की गई ती यह भी पूर्ण रूप से फेल होती हुई ही नजराने वाली है दोस्तो आप लोग जानते ही हैं कि इस समय सभी लोग बेहत जदा चिंता में नजरा रहे हैं दोस्तो बात की जाएं इस समय की तो सभी लोगों को पता है कि आखिरकार मीथ हुटा के उपर खाली यह आरोप लग रहे हैं इसमें किसी भी तरीका की कोई भी तो हूं की जल्दी ही आप लोगों के बीच में कहनी एक और भी नया टोस्ट लाती हुए नजराने वाली हैं बात की जाएं इस समय की बड़ी अपडेट पर तो जल्दी ही लोगों को पता लगने जा रहा है कि आखिरकार यह एक सोची और समझी साजिस्ती ना कि कुछ और ह तो हूं कि सोची समझी साजी से ही इस तरीका से हो रही है कि मीथ हुटा को किसी भी तरीका से सभी लोगों के सामने बिल्कुल भुद्दा राखने की दोस्तों आप लोग जानते ही हैं कि सभी लोगों कमान नहीं है कि समय जो मीथ हुटा के साथ में किया जा रहा है वाके में दोस्तों बेह ज़्यादा गलत और बहुत ज़्यादा सरमनाक है इसके लिए इन लोगों को गर सजा भी मिले तो वो भी कम है क्योंकि आप लोग जानते ही हैं कि मीत हुटा के साथ में जो गुजर रहा है वो बिल्कुल गलत गुजर रहा है क्योंकि मनमीत और मीत हुटा अब बिलकर सगुन को फाइनल जेल पहुचाने की प्लानी करते हुए नजराने वाले हैं दोस्तो साथ दोस्तों आप लोगों के सामने मैं हूं रोहित नागर जी हां दोस्तों हाद जोड़कर अन्रोफ करना चाहूंगा इस चैनल को सिस्क्राइब करें वीडियो को लाइक करें और कॉमेंट करके आप लोग मेरे को जरू बताएगा